नमस्कार दोस्तों, 47 इयर्स की एज है इनकी और ये विदेश में रह रहे। ये पाम को देखे तो एक अच्छी सी साइन यहाँ पर बन रही है। नो डाउट ये हाथ खुला होने के कारण हर व्यक्ति की इस तरह से लाइनें दिखती होगी, पर मैंने दूसरे फोटोग्राफ में भी चेक किया है, ये सीधी सी कोन बन रही है यहाँ पर। तो जब इस तरह की वस्तु रहती है तो व्यक्ति के जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको बहुत अच्छी तरह से ये लोग ग्रैब कर पाते हैं, पहली चीज़। दूसरी, समझ शक्ति इनमें काफ़ी अच्छी होती है। अब ये पाम कंप्लीट स्क्वेरिश पाम है। ऐसे लोग मेहनती नेचर के होते हैं, मेहनत करके अपने जीवन में सफलता पाते हैं। अंगूठा इतना सशक्त नहीं है और यहाँ से थोड़ा सा मोटापा भी है। जब ये अंगूठा थोड़ा सा मोटा हो तो थोड़ी सी एक उग्रता वाला नेचर रहता है। और सेकंड फैलेंज जब इस तरह से पतला हो तो व्यक्ति कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर वाला व्यक्ति बनता है। गुरु की उंगली सूर्य की उंगली से थोड़ी सी बड़ी है, तो थोड़ी सी भी बड़ी रही ये उंगली तो इसमें एक माइनस पॉइंट बहुत बड़ा रहता है, वो ईगो प्रॉब्लम का। हाँ, इनमें लीडरशिप क्वालिटी जरूर रहती है, पर कहीं ना कहीं ईगो हर्ट होता है। ये सुनने वाले को बहुत छोटी वस्तु लगती होगी, ईगो प्रॉब्लम कौन सी बड़ी बात है, पर जिसके ये उंगली बड़ी होती है उसके अंदर झांक कर देखिए, छोटी-छोटी बातों में इनके ईगो हर्ट हो जाते हैं। और ईगो हर्ट होने के बाद कारण किसी को तो मुंह पे बोल दिया तो मन खाली हो गया, पर जिसको बोल नहीं पाते तो अंदर ही अंदर घुटन सी महसूस होती है इनको। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहता है। ये जिसके हाथ में है उसी को मालूम। जैसे राहु रेखाओं का भी इफेक्ट। अब ऐसे ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके जीवन रेखा पर एक राहु रेखा ही नहीं होती, उनको सुनने में पाया जाता है अरे जो होता है मेहनत से होता है, तकदीर में क्या रखा है। पर जब राहु रेखा काटती है उस व्यक्ति को पूछो मेहनत से प्राप्त होता है या तकदीर से प्राप्त होता है। एक राहु रेखा उसके जीवन को पूरा तहस नहस कर देती है, पूरी जीवन की गाड़ी को रफ्तार रोक देती है, बैकवर्ड लेकर आती है। तो ये जो सब्जेक्ट है जिस पर गुजरती है उसी को पता होता है। हाँ, आपके हाथ में अगर एक भी राहु रेखा नहीं है, कहीं पर कट नहीं है, आप आराम से किसी को बोल सकते हो जो भी किया मैंने किया, तकदीर का क्या खेल है। माना मेहनत भी जरूरी है, पर तकदीर होना भी बहुत आवश्यक है। पर एक राहु रेखा जिस समय उसके जीवन में काटेगी, ऐसे बहुत से दोस्त थे मेरे जो साथ में पढ़ते थे और उनके मुंह से ये सब्जेक्ट निकलता था, मैंने उनको समय दिया, इस समय के बाद ये डायलॉग मार के दिखाना। और आज वो दोनों व्यक्ति सामने से बोलते यू आर राइट. तो ये चीज़ है, ये ईगो क्रैश कराती है। यहाँ पर देखे, छोटी उंगली भी देखी मैंने दूसरे फोटोग्राफ में, थोड़ी सी छोटी रह रही है, ज़्यादा नहीं, बहुत हल्की सी छोटी रह रही है, तो कहीं ना कहीं 10-15% व्यक्ति कमज़ोर रहता है। उसमें डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, बहुत ज़्यादा कमजोरी नहीं रहेगी। फिर भी 15-20% जब छोटी होती है तो ये माइनस पॉइंट तो रहता ही है। अब चलते हैं इनके बुध पर्वत की ओर। बुध पर्वत पर सबसे अच्छी खासियत है बहुत सारी लाइन है। ये व्यक्ति को थोड़ा सा सेवाभावी भी बनाती है और साथ में बिजनेस माइंडेड भी बनाती है, दोनों चीज़ें होती है। और आवाज़ इनका अच्छा होता है, प्लस दिखने में भी सुंदर होते जब यहाँ पर ज़्यादा लाइनें आ गई तो। और ये पार्ट थोड़ा सा उभार है तो व्यक्ति को नाम के प्रति चाहना भी ज़्यादा रहती है। और इनकी जो रिलेशनशिप लाइन है वो मुझे कहीं ना कहीं बैंड होते दिख रही है। ये जब इस तरह की कोई लाइन दिखी आपको तो जो पात्र मिलता है वो डोमिनेटेड माइंड का रहता है। जो पत्नी मिलती है वो डोमिनेटेड माइंड की होती है व्यक्ति के जीवन में। पर शर्त ये है, मैंने बहुत सारे फोटोग्राफ देखने की कोशिश की, पर मुझे लगता है ये ये लाइन पूरी जॉइंट होकर इस तरह से चल रही है। अब इनके सूर्य पर्वत पर, सूर्य पर्वत का उभार अच्छा है तो व्यक्ति चमकदार रहता है, यानी ग्लो करता है व्यक्ति, जिनका सूर्य पर्वत दबा ना होता है, व्यवस्थित उभार रहता है। तो एक चीज ये। दूसरी एक लाइन यहाँ से काट के सूर्य रेखा को काट रही है, तो इसके द्वारा ये क्रॉस बनता है। तो पहली चीज तो या तो पिता से मतभेद होती है, या पिता से दूर रहना पड़ता है, या पिता का साया बहुत छोटी उम्र में आपके जीवन से चला जाता है। ये तीन में से कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट होता है। और ये जो क्रॉस बनता है ये बार बार जीवन में रुकावटें लाता है। जरा सा आगे बढ़े कि कोई ना कोई रुकावट व्यक्ति के जीवन में आ जाती है। इसका मैं उपाय दूंगा, ये करने पर इससे काफ़ी रिलैक्स होता है, काफ़ी यानी हद से ज़्यादा रिलैक्स होता है। मैं ये नहीं कहता हंड्रेड परसेंट व्यक्ति को रिलैक्स होता है, पर थर्टी फोर्टी परसेंट भी फर्क पड़ा तो जीवन में बहुत बड़ा फर्क होता है। कोई भी उपाय आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट नहीं देते, पर वो जो थर्टी फोर्टी परसेंट भी देते उसमें ऐसा लगता है कि जीवन समृद्ध हो गया, जीवन में शांति आ गई।
और यहाँ पर मुझे स्क्वायर की साइन भी <coughs> दिख रही है। ये अगर साइन कंप्लीट होगी तो 100 परसेंट इनका फैला हुआ कामकाज होगा, मल्टी सिटी का काम होगा। यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी बनी हुई है इस पार्ट में, दूसरे फोटोग्राफ में देखी है मैंने। तो व्यक्ति एक से अधिक प्रॉपर्टी अभी जीवन में खरीदता है। अब इनके शनि पर्वत पर देखें, एक रेखा जा रही है इस तरफ। ये या तो पॉलिटिकल कनेक्शन या सरकारी लाभ की ओर इशारा करती है, या व्यक्ति का ससुराल पैसे वाला होता है, या शादी करने के बाद ससुराल पैसे वाला बनता है, या लास्ट में लास्ट व्यक्ति फूड इंडस्ट्री या खाने का शौकीन होता है, उस तरफ इशारा करती है। दूसरी चीज़ देखें तो इनकी फेट लाइन है इस तरह से चल रही है, ये सारी सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। तो जब इस तरह से देखती है तो व्यक्ति विदेश से धन आय करता है, और ये ऑलरेडी विदेश से धन विदेश में ही है। और इस तरह की जब कंटिन्यू फेट लाइनें होती है तो व्यक्ति बुढ़ापे तक अर्निंग करते ही रहता है। अर्निंग की प्रॉब्लम व्यक्ति के जीवन में नहीं रहती, ये भी एक तरह की फेट लाइन ही है। तो बुढ़ापे तक अर्निंग करते रहेगा व्यक्ति, उसमें कोई दो राय नहीं। और यहाँ पर देखें तो मुझे एक स्क्वायर की साइन जैसे लग रही है। अगर ये होगी, मैंने क्लोजअप में भी देखने की कोशिश की, पर बहुत बार बारीक रेखाएं होती है तो उतनी अच्छी रीत से समझ में नहीं आता। तो व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद का लाभ मिलता है। अब चलते हैं इनके गुरु पर्वत पर। आपका गुरु पर्वत अगर छोटा है तो आपको परिवार से दूर रहना ही पड़ता है। तो नेचुरल है, ये विदेश में है, परिवार से दूर ही रह रहे। और यहाँ पर देखें तो बीच-बीच में हॉरिजॉन्टल लाइनें चल रही है, यानी अलग-अलग समय पर अलग-अलग मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके जीवन में बने रहेंगे। पर ये गुरु पर्वत को देखे तो ऐसा कोई इफेक्टेड नहीं लग रहा है। हाँ, यहाँ से दबाओ और यहाँ से उभारो तो प्रॉब्लमदायक स्थिति होती है। खाली थोड़ा सा उभार ज़्यादा है तो वाद विवाद के चांसेस हो जाते, पर इसके अलावा कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। पर जब छोटा गुरु पर्वत होता है तो पारिवारिक समस्याएं तो जीवन में रहती ही है किसी न किसी रूप से। इसका इलाज दे दूंगा मैं इनको। अंदरूनी मंगल देखे तो मध्यम है, यानी शरीर की एनर्जी मध्यम आदमी से भी ज़्यादा रहेगी और थोड़ी सी लाइनें चल रही, ये चिंतित स्वभाव की ओर इशारा करती है व्यक्ति के जीवन में।
अब चलते हैं भारी मंगल की ओर। भारी मंगल अच्छा है, ये व्यक्ति को संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करने की हिम्मत देता है। हिम्मती स्वभाव होता है, प्लस जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते, इस तरह की मानसिकता बनती है। और एक दो लाइनें जरूर है यहाँ पर, तो ये कभी ना कभी कोर्ट और पुलिस स्टेशन के दर्शन करवाने में सक्षम रहती है। बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है पर है ज़रूर। चंद्र पर्वत विदेश में रह रहे तो चंद्र पर्वत अच्छा ही होगा। और ये लाइन जब थोड़ी सी भी यहाँ पर चंद्र पर्वत पर दबाव महसूस होता है इस जगह पर, तो व्यक्ति बातें करना ज़्यादा करता है, ऐसा देखा जाता है। और चंद्र पर्वत काफ़ी क्लीन है और बेस्ट है। व्यक्ति रिफाइंड सोच होती है, नई नई चीज़ों के प्रति व्यक्ति का आकर्षण होता है, प्लस निर्णय शक्ति इनकी काफ़ी अच्छी होती है। और यहाँ पर देखें तो इनके मनी ट्रायंगल भी अच्छा खासा बना हुआ है। जब आपकी दो माइंड लाइन हो और दोनों को कवर करने वाली बुध रेखा हो तो ये काफ़ी अच्छा मनी ट्रायंगल आपके हाथ में बनता है। और बुध रेखा के कारण आप जीवन का विकास भी अच्छा करते हो और अच्छा साम्राज्य व्यक्ति के जीवन में क्रिएट होता है। तो ये प्लस पॉइंट है। इनकम की कमी रहेगी नहीं इनके जीवन में, कंटिन्यू इनकम आती रहेगी। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर देखें तो यहाँ पर बहुत सारी लाइनें हैं, बहुत सारी लाइनें। ये व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस लाती है। ऐसा लगता है जैसे किसी ने बांध के रखा है। सारी पॉजिटिव साइन, एक ये साइन हो गई और एक ये क्रॉस हो गया। ये दो चीजें व्यक्ति को थोड़ी सी सफलता मिली कि कोई ना कोई ब्रेक आ जाता है, थोड़ी सी सफलता मिली कि यानी बांध के रखता, आगे बढ़ने नहीं देती। इसका भी मैं इनको उपाय दे दूंगा, बहुत आसानी से व्यक्ति के जीवन में ये रेखाएं रिलैक्स हो जाती है, निकल जाती है ये। और शुक्र पर्वत अच्छा है, पर उसके सामने गुरु पर्वत कमजोर है। ये दोनों को अगर बैलेंस किया जाए तो काफ़ी कुछ सामाजिक, सांसारिक के साथ साथ पारिवारिक और समृद्धि के भी कारण बनता है। मैं ये भी उपाय इनको दे दूंगा। अब चलते हैं इनकी हार्ट लाइन पर। हार्ट लाइन को देखें तो इसकी जो शुरुआत है ये दोनों के बीच का पार्ट, और ये शनि पर्वत से ही शुरू होकर आगे बढ़ रही है और ये सीधी चलकर यहाँ पर फ्लड लाइन भी है। तो ये लाइन होने के कारण व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और आपके शनि क्षेत्र से जब हृदय रेखा शुरुआत होती है तो तीन ही टाइप का माइंड होता है आपका। एक तो आंख खोलते ही पैसा कैसे कमाना, उधर ध्यान जाता है, यानी कंप्लीट पैसे की सोच रहती है। दूसरी कामुक भावना रहती है और तीसरी कभी-कभी फिजिकल बनते हो। ये तीन चीज़ ही व्यक्ति के जीवन में रहती है। और इनकी हार्ट लाइन जिस तरह की है, डबल हार्ट लाइन है, तो ये अपना पर्सनल जीवन कभी नहीं जी पाते, यानी उतना आनंद से नहीं जी पाते। कोई ना कोई जीवन में बोझ रहता ही है, झंझट मारियाँ रहती है, शरीर एक जगह रहेगा, मन कहीं और रहेगा, कोई ना कोई आपाधापी जीवन में लगी ही रहती है। डबल हार्ट लाइन है तो। और ये जीवन भर इसका कोई उपाय भी नहीं, ये जीवन भर ये तकलीफ उठानी पड़ती है। रिलैक्स से व्यक्ति नहीं रह पाता। बाकी हार्ट लाइन में ऐसा कोई दूसरा कोई प्रॉब्लम दिख नहीं रहा। अब इनकी माइंड लाइन, माइंड लाइन को देखें तो एक्चुअल उद्गम स्थान गुरु पर्वत से ही है और ये सीधी चलकर सीधी चंद्र क्षेत्र पर जाती है। एक तो गुरु से टच हुई तो आप महत्वाकांक्षी हो, अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करते हो, और चंद्र पर्वत पर गई तो व्यक्ति इमेजिनेशन पावर बढ़ता है, प्लस जैसे जैसे बुढ़ापा आता है वैसे वैसे वो व्यक्ति काफ़ी धार्मिक बनता है। और सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है घर में किसी एक व्यक्ति को बहुत ज़्यादा बोल बोल करता है और इनके कारण वो व्यक्ति तकलीफ उठाता है और उसका दर्द इनको लगता है। ये आदत इनको छोड़नी पड़ेगी। ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है बोल बोल करने की जो आदत रहती है वो। पर बाहर वालों के लिए लोग अच्छे रहते हैं, घर में किसी एक व्यक्ति के लिए ही इस तरह की मानसिकता होती है। पहली चीज़, इनकी माइंड लाइन को देखें तो यहाँ पर थोड़ा सा दबाव दिख रहा है इस पार्ट में, और यहाँ से लेके यहाँ तक। अब ये जो पीरियड होगा ये लगभग 32 साल, और ये पीरियड होगा लगभग, चालू रखिए, ये वर्तमान समय तक 47 48 तक अच्छा खासा दबाव इनकी माइंड लाइन पर दिख रहा है और एक आध जगह पर ब्रेक जैसी स्थिति भी है। तो व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई झंझटों से भरा रहता है। जब आपकी माइंड लाइन संघर्ष दिखाती है, जीवन में संघर्ष, कोई ना कोई प्रॉब्लम व्यक्ति के जीवन में रहती, पर उसके बाद ये माइंड लाइन काफ़ी स्मूथ हो रही है और उसके पहले एक ऑफशूट भी जा रहा है। तो इस पीरियड में कोई अच्छी सफलता भी इनके जीवन में आई होगी 30-35 के आसपास इनके जीवन में, क्योंकि ये जो ऑफशूट है ये अप यहाँ से शुरुआत हो रही है और ये जा रहा है। अगर इसका यही पॉइंट समझ ले तो ये पॉइंट होगा लगभग उम्र चौंतीस पैंतीस के आसपास का। इस पीरियड में कोई ना कोई एक्स्ट्रा सफलता भी इनके जीवन में आई होगी, क्योंकि एक ऑफशूट भी जा रहा है माइंड लाइन से। पर ये माइंड लाइन यहाँ पर इतनी डिस्टर्ब है, तो बत्तीस से लेके फोर्टी सेवन तक का पार्ट झंझावतों भरा इनका रह सकता है, या कोई ना कोई प्रेशर या दबाव जीवन में, पर उसके बाद ये काफ़ी स्मूथ होकर चल रही है। दूसरी पार्ट देखे तो यहाँ से इनकी डबल माइंड लाइन शुरू हो रही है। तो ये लोग कम्युनिकेशन के बादशाह होते हैं, कम्युनिकेशन के लेवल पर अपने जीवन का विकास करते हैं, और यहाँ से इनके जीवन का विकास भी चालू होता है जब माइंड लाइन डबल होती है। और ये पीरियड होगा लगभग थर्टी एट, थर्टी एट के आसपास से इनके जीवन में एक प्रोग्रेस भी चालू हुआ होगा कम्युनिकेशन के जोर पर। और डबल माइंड लाइन शुरू हुई तो धीरे धीरे गाड़ी रफ्तार पकड़ती है, और ये भी सफलता दिलाने में काफ़ी बड़ा रोल होता है। इनके पाम को देखे तो इनका पाम हर तरह से झंझावातों भरा है, कभी खुशी कभी गम वाला पाम है इनके हाथ में। चाहे इनकी जीवन रेखा देखो, चाहे माइंड लाइन देखो। अब माइंड लाइन पर ही चले तो यहाँ से डबल लाइन चालू हुई तो ये भी सफलता दिखाती, एक ऑफशूट भी जा रहा है ये सफलता दिखाती, पर यहाँ पर ही दबाव भी भरपूर है। तो कभी खुशी और ब्रेक भी है, तो कभी खुशी कभी गम, कभी खुशी कभी गम, दोनों साथ साथ में चलते। सेम इनके जीवन रेखा पर भी है, राहु रेखा काट रही है और साथ में एक ऑफशूट भी है, राहु रेखा काट रही है, ऑफशूट भी है, तो नुकसान भी जा रहा है, रुकावट भी आ रही है और साथ में प्रोग्रेस भी हो रहा है। तो इनका पाम में दोनों साथ साथ में चलते, कभी खुशी कभी गम, इस तरह का पाम इनका दिख रहा है। अब चलते इनके जीवन रेखा पर। जीवन रेखा पर भी देखे तो यहाँ से चली एक ऑफशूट दिखे यहाँ पर, और ये उम्र होगी लगभग छोटे उम्र में ही इनके जीवन में ऑफशूट है, बीस तेईस साल के आसपास ही ऑफशूट है और एक तीस साल के आसपास है। और ऐसे ऑफशूट भरपूर है, भरपूर ऑफशूट है इनके जीवन में कंटिन्यू। तो ये ऑफशूट सारे प्रगति दिलाते हैं। और इस बीच में राहु रेखाएं भी है, एक इकतीस के आसपास काट रही है, जो ये पाम को देखकर नहीं, मैंने क्लोजअप देखकर निकाला। एक पैंतीस के आसपास काट रही है, एक बयालीस के आसपास काट रही है और एक फोर्टी सेवन के आसपास काट रही है। इस तरह से इस फोटोग्राफ्स को देखकर मैंने नहीं निकाली है, ये दूसरे क्लोजअप से देखकर उम्र निकाली है। तो ये इस पीरियड में कोई ना कोई इनके जीवन में रुकावट भी आई होगी। तो जब ये राहु रेखा काटती है, नुकसान की ओर इशारा करती है।
और इनकी जीवन रेखा बाद में अच्छी खासी चलकर इस तरह से चल रही है। और बहुत बार ये जब फोक बनता है तो देखा जाता है व्यक्ति के जीवन में यात्राएं ज़्यादा रहती है। अब चलते हैं इनके फेट लाइन पर। फेट लाइन को भी देखें तो चंद्र पर्वत से शुरुआत हुई और यहाँ आकर एक कट है, लगभग तीस के आसपास एक कट है, और उसके बाद चौंतीस से एक नई लाइन चालू हुई और ये आगे बढ़ी। और एक एक करके समझाता हूँ। यहाँ से इनके जीवन में थोड़ा सा बदलाव आया होगा चौंतीस से, और ये सीधी आगे बढ़कर यहाँ रुकी, और यहाँ से एक और लाइन चालू हो रही है और उसको कट लग रही है। ये उम्र लगभग 49 या 50 के आसपास एक कट लग रहा है। तो ये, ये कट भी इनको परेशान करेगा जीवन में। पर यहाँ इनका अभी वर्तमान आयु ये है, यहाँ से एक नई शुरुआत होगी इनकी और ये आगे बढ़ेगी गाड़ी। पर यहाँ पर एक कट भी आ रहा है जो सूर्य पर्वत से जा रहा है, तो ये इनको यहाँ आर्थिक नुकसान भी इनके जीवन में आएगा। और इसी तरह सेकेंड लाइन है बीच बीच में चल रही है, और ये इसी पीरियड में पचास इक्यावन के आसपास एक और फेट लाइन डेवलप होकर इस तरह से आगे चल रही है। ये तो अलग-अलग समय पर अलग-अलग जगह से इनकम होती रहेगी, पर अभी कोई ना कोई बदलाव इनके जीवन में ज़रूर आने वाला है और ये वापस आगे बढ़ रही है। और इनकी यहाँ पर देखें तो फेट लाइन वैसी दो साल अच्छे, एक डेढ़ साल खराब, वापस दो साल अच्छे, इस तरह से दिख रही है। और ये कट भी इनको थर्टी एट के आसपास कोई ना प्रॉब्लम जीवन में आई होगी, रुकावट आई होगी। तो ये इस तरह से इनकी रेखा चल रही है। पर इस कट के बाद, ये पचास इक्यावन के कट के बाद इनकी फेट लाइन काफ़ी स्मूथ होकर आगे बढ़ रही है। उसके बाद इनके जीवन में ज़्यादा झंझटें नहीं है, पर हृदय रेखा से निकलने वाली रेखा पारिवारिक खर्च की ओर इशारा करती है। तो ये बत्तीस से लेके यहाँ तक का पीरियड कभी खुशी कभी गम वाला ही दिख रहा है, पर उसके बाद गाड़ी इनकी काफ़ी अच्छी चलते दिख रही है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।